नमस्कार हाथरस मामले में उत्तर प्रदेश की योगिया दितना सरकार और भारती जनता पार्टी की मुश्किले बढ़ती दिख रही है हाथरस के जिला प्रशाशन दौरा जब रात में ही परीजनों के पीडिता के परीजनों के विरोध के बाउजूर जब पीडिता का अंतिम संसकार किया गया तो उसके बाद से ही जिला प्रशाशन और उत्तर प्रदेश सरकार पर उत्तर प्रदेश पुलिस पर सैकलो सवाल उठे और उन सवालों का जवाब देने के लिए सरकार की ओर से कहा गया कि उत्तरप्रदेश में जाती ये तनाओ पैदा करने की कोशिश थी जाती ये दंगा कराने की कोशिश थी और इसके लिए फंडिंग होने की बाद कही गई और पॉपिलर फ्रेंट आफ इंडिया का इसमें नाम आया और कहा गया कि पॉपिलर फ्रेंट आफ इंडिया और भीम आर्बी के आपस में लिंक है लेकिन एक शुरुवाती खबर आ रही है उसके हिसाब से उसमें एक हा गया है कि जो सौ करोड की फंडिंग वाली बात है वो फंडिंग वाली बात गलस साबित हुई है तो इसके बाद एक और नई मुश्किल बीजेपी के सामने प्रदेश सरकार के सामने खड़ी हो रही है हातरस में वो क्या है इस पर मैं बात करूँगा आप देख रहे हैं सत्यहिंदी.com अपील मेरी आप से यही है कि कॉर्पोरेट मीडिया के मुकाबले आजाद पत्रकारिता का समर्थन करें सत्यहिंदी की सदश्चता योजना में शामिल हो आर्थिक भुक्तान का लिंक अमने डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ मैं बात करना हूँ हातरस के मामले की हातरस में जो नई मुश्किल भारती जन्ता पार्टी के सामने खड़ी हो रही है वो ये है कि हातरस में हातरस मामले को लेकर स्थानिय दलित नेता और समण नेता आमने सामने है दलित नेता में जो वहाँ के सांसद हैं राजवीर दिलेर और उनकी जो बेटी है मंजु दिलेर का नाम है दोनों बीजेपी के नेता है अच्छे कद के नेता है और जो विपक्ष जो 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 उनके सामने है वो भी बीजेपी के हैं पूर विधायक है राजवीर सिंग पहलवान तो राजवीर सिंग पहलवान का जो प इतनी बड़ी सभा का आयोजन क्यों किया उनका एक कहना है पहलबान का कि इसमें अभियुक्त जिनको बताए गया है उनको निर्दोश फसाने की कोशिश की गई है वो भी CBI जांच की सिफारिश कर रहे है नार्को टेस्क की सिफारिश कर रहे हैं लेकिन उनके उनका जो इसमें पक्ष है वो यही है उनका एक कहना है और जो उनके साथ जो लोग है उनका एक कहना है समझने तपकेगा कि इसमें जो पीडिता की हत्या हुई है वो मा उसकी मा उनकी मा और उनके भाई ने की है और जो अ आइंसाफी हुई है, हैवानियत हुई है और इसके बावजूद उन्हें डराया जा रहा है, परेशान किया जा रहा है, हलांकि उनकी सुरक्षा के लिए वहाँ पर पुलिस तैनात है और घर के आसपा सीसी टीबी के कैमरे भी लगाये गए हैं, तो इस मामले में जो सियासत है वो बीजेपी के लिए मुश्किल इसी लिए खड़ी हो रही है, क्योंकि अपनी ही पार्टी के दो अलग अलग जातिय समुदाय के नेता वहाँ पर आमने सामने हैं, और जो स्थानी जो समण विरादरी के लोग हैं, उनका एक कहना है कि क्योंकि जो पीडिता थी उसकी जात हैं, और उनका कहना है कि अभ्यूपतों को बेवज़ फसाने की कोशिश की जा रही है, जबकि मैं आपको बताऊं कि मन्जू दिलेर ने जब हातरस की घटना हुई 14 सितंबर को, उसके बाद उनकी एक फेस्बुक पोस्ट है, जो वाइरल हो रही है, उसमें उन्होंने 19 सितं के साथ दलिद जो युवती थी, उसके साथ बलातकार होने, उसके साथ मारपीठ होने, ये बात कही थी, और ये भी कहा था कि उन्होंने इस घटना को लेकर मुख्यमंत्री योगिया दित्यनाद, बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष स्वतन देव सेंग और उस्तर प्रदे प्रदेश के DGP को भी इस घटना से अबगत करा दिया है, और उस हाथरस के DM और हाथरस के SP से भी उन्होंने इस घटना को लेकर बात की थी कि संदीद के अलावा जो बाकी तीन अभ्युक्त हैं, इनको भी गिरफ्तार कर जेल भेजा जाए, तो उनकी जो ये पुरानी Facebook पो अब्युक्तों को फसाया जा रहा है, वो निर्दोश है, और अभी मैं आपको बताऊं कि कुछ दिन पहले एक अंग्लेजी अकपार ने कुछ दलिस सांसदों से उत्तर प्रदेश के कुछ दलिस सांसदों से इस मसले पर बात की थी, और उन्होंने भी इस बात को पार्टी दाह सब्सकार कर दिया गया, तो इसको लेकर उनमें भी नाराजगी थी, और एक सांसद ने ये भी कहा था कि उत्तर प्रदेश में की जो पुलिस है, वहाँ पर जातिवाद और भिष्टाचार की जड़ें काफी गहरी हैं, और चुकी जैसा मैंने कहा कि पार्टी लाइन से बदे होने के कारण वो बहुत कुछ जादर नहीं बोल पाए, लेकिन उन्होंने ये जरूर कहा कि पुलिस गरीबों और दलिस समुदाय के लोगों का उत्पीडन कर रही है, हाला कि उन्होंने योगी सरकार में विश्वास दिताया और कहा कि सरकार दोशियों के खिलाफ कड नहीं दिला रही है, और सोशल मीडिया पर तमाम तरह की जाती ये बाते या जाती आधार पर नफरत फैलाने की बाते भी कही जा रही हैं, इसको लेकर कई F.I.R. दर्ज होने की भी सूचना है, अब उत्तर प्रदेश में जैसे जिस तरह प्रियंका गांधी और राहुल गा पहुचने की कोशिश की, पहले दिन उन्हें रोका गया, दूसरे दिन वो फिर पहुचे और समाजबादी पार्टी और राष्ट्री लोगदल ने जिस तरह प्रदर्शन किया है, राष्ट्री लोगदल के उपाध्यक जैन चौधरी पर जैसे लाठी चार्च हुआ, उसके मिल गई है, हालाकि हातरस मामले की CBI जाच हो नहीं है, योगी सरकार ने खुद सुप्रीम कोर्ट में कहा है कि शीर शादालत की निगरानी में ही इस मामले की जाच हो नहीं चाहिए, तो CBI जाच इस मामले की होगी, उसमें जो कुछ निकल कर आएगा, वो सब के सामने इसके अलावा, जो हातरस का मसला है, जहां पर दलित और समण तपका आपने सामने है, वो भी पार्टी के लिए चिंता का विशा है, और सोशल मीडिया पर जिस तरह से दलित समुदाय अपनी नाराज़गी जता रहा है, और समण तपका भी लगातार अब युक्तों के निर कि उनके नेत्त में पार्टी बंपर जीत हासिल करें, और राममंदिर के शेलानियास के बाद बीजेपी को लग रहा था कि उसे बड़ी जीत मिलने से अब कोई नहीं रोक सकता, लेकिन हातरस मामले ने इस उमीद को कम किया है, धूमिल किया है, तो देखना होगा, CBI हातरस मसले को लेकर अपनी आवाज को गर्म रखेंगे, बुलंद रखेंगे, और पीडिता को इनसाफ दिलाने की जो बात है, वो करते रहेंगे, प्रदेश सरकार ने भी यही कहा है, कि वो इस मामले में जाज कर सच को सामने लाना चाहती है, सत्तिहंदीर.com मैं आज के लि ये बेल आइकन दबाए.